साल सोलह ईस्ट इंडिया कंपनी के सर चाइल्ड ने मुगलों के बादशाह औरंगज़ेब के खिलाफ जंग छेड़ दी और इस जंग में ईस्ट इंडिया कंपनी बहुत बुरी तरीके से हार जाती है, क्योंकि उस वक्त मुगलों के सामने ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना चींटियों के बराबर थी और मुगलों ने उसे चींटियों की तरह ही मसल दिया। बट सवाल यह है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के पास युद्ध करने के लिए सेना आई कहाँ से? अब यह जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। साल 1670 इस वक्त ब्रिटेन में क्वीन एलिजाबेथ की डेथ हो गई थी और अब ब्रिटेन में किंग चार्ल्स टू का राज था। अब इन्होंने इस कंपनी को विदेश में युद्ध करने और खुद की सेना रखने की परमिशन दे दी थी। अब इस कंपनी को इसके लिए कुछ अलग से परमिशन नहीं लेनी पड़ती थी और इस टाइम में चार कंपनियाँ तो Bharat में शुरू हो गई थी। अब ये कंपनी की स्थापना इंडिया में कैसे हुई, इसके लिए मैंने पार्ट वन बनाया है। अगर आपने नहीं देखा तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप जाके देख सकते हो। अब ये कंपनी को फुल्ली फ्रीडम मिल गई थी। अब ये कंपनी ने अपनी छोटी सी सेना से पहले तो Bharat में पोर्टुगीज, डच और फ्रांसीस के साथ युद्ध करके उनके आधी से ज़्यादा फैक्ट्रीज को बंद करवा दिया और धीरे धीरे बंगाल के पोर्ट वाले हिस्से को अपने कब्जे में कर लिया ताकि उसका व्यापार बहुत अच्छे से हो सके। अब साल सोलह सौ इक्यासी में कंपनी के वर्कर्स ने कंपनी के डायरेक्टर सर चाइल्ड को एक कंप्लेन की कि बंगाल में जो मुगल बादशाह है औरंगज़ेब, उसका भांजा नवाब शाइस्ता खान है, उसके जो अधिकारी वो उन्हें टैक्स और किसी और मामले में उसे परेशान करते हैं। अब सर चाइल्ड ने सेना की सहायता के लिए किंग चार्ल्स को एक लेटर लिखा और साल सोलह सौ छियासी में 19 वॉरशिप, 200 तोप और 600 सैनिकों के साथ एक नौसैनिक बेड़ा लंदन से बंगाल आया और युद्ध हुआ। ये वही युद्ध था जिसकी हमने वीडियो के स्टार्टिंग में बात की थी और मुगलों ने ब्रिटिशों को चींटियों की तरह ही मसल दिया और औरंगज़ेब ने उसके पाँच कारखाने को तोड़ दिए और सभी अंग्रेज़ों को बंगाल से बाहर निकाल दिया। सूरत की फैक्ट्री को भी बंद कर दिया गया और बॉम्बे में भी सेम यही हाल किया गया एंड कंपनी के सभी वर्कर्स को बंदी बनाया और पूरे शहरों में अपराधियों की तरह घुमाया और उन्हें अपमानित किया गया। अब कंपनी के पास फैक्ट्रीज को वापस पाने के लिए माफ़ी मांगने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। अब ब्रिटिश के किंग चार्ल्स ने औरंगज़ेब से माफ़ी मांगी और औरंगज़ेब ने साल 1690 में इस कंपनी को माफ़ किया। पर ठीक सत्रह साल बाद साल 1707 में बादशाह औरंगज़ेब की डेथ हो जाती है और उसकी डेथ के बाद अलग अलग क्षेत्रों के लोग एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। और जब कंपनी को इस बात का पता चला तो कंपनी ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया और वहाँ के रहने वाले स्थानीय लोगों को अपनी कंपनी की सेना में भर्ती करने लगे। और अब कंपनी इसी सेना से धीरे धीरे मराठा, सिखों और स्थानीय नवाबों को हराते चली जा रही थी। अब साल सत्रह सौ छप्पन में नवाब सिराजुद्दौला Bharat के सबसे धनी राज्य बंगाल के शासक बने। बंगाल उस वक्त बहुत ही प्रचलित था। पूरे मुगल साम्राज्य का 50 परसेंट टैक्स सिर्फ़ बंगाल से ही आता था। बंगाल उस वक्त पूरे विश्व में कपड़े और जहाज़ को बनाने के लिए पहले नंबर पर था। बंगाल के लोग रेशम, सूती वस्त्र, इस्पात, पोटेशियम नाइट्रेट और खेतीबाड़ी तथा औद्योगिक वस्तुओं को बेच के अच्छी कमाई कर लेते थे। तब बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद हुआ करती थी और उसकी चकाचौंध इस वक्त के लंदन से भी ज़्यादा थी। ये इतना समृद्ध राज्य था कि लंदन में जितनी संपत्ति एक अमीर व्यक्ति के पास होती थी, उनसे कहीं ज़्यादा यहाँ पर कई लोगों के पास होती थी। अब इस वक्त Bharat में मुगल साम्राज्य की ताकत वीक होती जा रही थी और दूसरी तरफ़ ईस्ट इंडिया कंपनी कोलकाता में अपने किलों का विस्तार बढ़ाता ही जा रहा था और साथ में अपने सैनिकों की संख्या भी बढ़ा दी थी। अब ये देख के नवाब खुश नहीं था। उन्होंने कंपनी को एक लेटर लिखा कि कृपया आप अपना क्षेत्र बढ़ाना बंद करें।
लेकिन कंपनी ने इस लेटर को इग्नोर कर दिया और इसीलिए सिराजुद्दौला ने 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को ईस्ट इंडिया कंपनी पर हमला किया और काफी ब्रिटिश किलों पर अपना कब्जा कर लिया। इस युद्ध को प्लासी युद्ध के नाम से जाना जाता। और तब नवाब की सेना का सेनापति मीर जाफर था और उसे नवाब बनने की बहुत ही इच्छा थी। और जब ईस्ट इंडिया कंपनी को इस बात का पता चला तो इसने इस चीज का फायदा उठाया और मीर जाफर को अपने पक्ष में कर लिया। अब मीर जाफर के इसी विश्वासघात के कारण नवाबी युद्ध हार जाते हैं और दूसरी तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी मीर जाफर को बंगाल का एक पपेट रूलर बना देती है। और अब यही कंपनी मीर जाफर से टैक्स वसूलने लगती है और इसी तरह Bharat में लूटपाट अब शुरू हो गई। अब साल सत्रह सौ उनसठ से सत्रह सौ चौसठ में जब खजाना खाली हो गया तो मीर जाफर ने इस कंपनी से पीछा छुड़वाने के लिए डच कंपनी के साथ हाथ मिलाया और उसकी सेना की मदद ली। और अब वो इस कंपनी से युद्ध करते हैं, लेकिन वो युद्ध हार जाते हैं और इसीलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने पूरे बंगाल का प्रशासन अपने हाथ में ले लिया और लोगों पर नए नए टैक्स का बोझ डाल दिया। यहाँ पर अब भी गद्दी पर तो मुगल ही बैठते थे, लेकिन उसे एक पेंशन के तौर पर बिठाया गया था। उनके पास सेना भी थी, पर युद्ध हारने के बाद एक ट्रीटी साइन हुई थी कि जब भी ईस्ट इंडिया कंपनी को जरूरत होगी तब उसे ये सेना देनी पड़ेगी। और साथ में यह भी बात हुई थी कि ब्रिटिश की सेना का जो भी खर्च होगा वो पूरा Bharat की जनता को ही उठाना पड़ेगा। तब ब्रिटिश ऐसा करते थे कि पहले युद्ध करते थे और युद्ध जीतने के बाद जो पूरा युद्ध का खर्च होता था वो राजा से लिया करते थे कि तुम्हारे कारण हमें युद्ध करना पड़ा और युद्ध में तुम्हारे कारण हमें इतना नुकसान हुआ तो उसकी भरपाई तुम्हें ही करनी पड़ेगी। और तब एक लाइन बहुत प्रचलित थी कि दुनिया खुदा की, मुल्क बादशाह का और वहां पर हुक्म कंपनी के बहादुर के। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को जो टैक्स आता था उससे वो Bharat में कुछ विकास तो नहीं कर रहे थे, बल्कि उसी टैक्स से वो हमारा ही सामान खरीदते थे, मतलब हमारे ही पैसे से हमारा ही सामान खरीदते थे और यूरोप के मार्केट में बेच देते थे। साल सत्रह सौ सत्तावन से पहले कंपनी गोल्ड या सिल्वर से जो सामान खरीदती थी वो अब हमारे टैक्स से ही खरीदने लगी थी और उस कंपनी को यह सब अब मुफ्त में मिल रहा था। और Bharat के लोगों को करीब सौ साल तक इस बात का पता नहीं चला, क्योंकि टैक्स लेने वाले और Bharat में सामान खरीदने वाले दोनों एजेंट अलग थे, पर पीछे से तो वो दोनों एक ही थे। अब साल सत्रह सौ उनसत्तर से सत्रह सौ तिहत्तर तक बिहार से लेकर बंगाल का क्षेत्र पूरा अकाल से प्रभावित था, पर तभी इन्होंने टैक्स कम नहीं किया बल्कि लगातार बढ़ाते ही गए। और इस अकाल में भुखमरी से तैंतीस परसेंट लोगों की मौत हो गई, जिसमें लाखों लोगों की मौत हो गई थी। पहले जो दुनिया का समृद्ध राज्य हुआ करता था वो पूरी तरीके से कंगाल हो गया था। अब साल अठारह सौ तेरह में कंपनी की डोर लॉर्ड वेलेजली के हाथ में थी और उसकी फिजूल पैसे खर्च करने की वजह से कंपनी को तीन करोड़ पाउंड का कर्ज हो गया था। और जब ये बात ब्रिटेन के सांसद को पता चली तो उसने ईस्ट इंडिया कंपनी को जो Bharat में व्यापार करने का उसे एक कोई अधिकार दिया था उसे खत्म कर दिया और ब्रिटिश ने दूसरी कंपनियों को भी Bharat में व्यापार करने की परमिशन दे दी। तब हमारे कपड़े ब्रिटेन से अच्छे हुआ करते थे और ब्रिटेन के कपड़े यहाँ पर ज्यादा चल सके, इसलिए Bharat में जो सालों पुराने कपड़े के धंधे चल रहे थे उसे ब्रिटेन ने बंद करवा दिया ताकि उसके कपड़े यहाँ पर ज्यादा बिक सके। और साल अठारह सौ तेईस तक Bharat को एक औद्योगिक देश की जगह एक कृषक देश में बदल दिया ताकि ब्रिटेन में जो सामान बन रहा है वो Bharat में अच्छे से बेच सके।
और फिर साल 1833 में ब्रिटिश सांसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी में जो Bharat में व्यापार करने का अधिकार था उसे छीन लिया और इसे एक सरकारी निगम में बदल दिया गया। फिर साल 1835 में ये लोग एक नियम के अंतर्गत अंग्रेजी लैंग्वेज और साहित्य को बढ़ावा दे रहे थे, पर साल अठारह में लोगों ने इसके खिलाफ विरोध किया और उस दौरान कंपनी ने हजारों लोगों को बाजारों में और सड़कों पर लटका कर मार डाला और बहुत से लोगों को कुचल डाला। और इसी साल की क्रांति के बाद साल अठारह में ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली को पूरी तरीके से खत्म कर दिया और रानी विक्टोरिया ने Bharat को सीधा अपने कंट्रोल में ले लिया था। अब साल अठारह सौ इकसठ की बात है जब इंग्लैंड में कापड़ की बहुत मिलें थी और इस मिलों में कपास अमेरिका से आता था, पर इस साल अमेरिका में अंदर ही अंदर युद्ध होने लगे और वहां से कपास की आयात बंद हो गई। तब Bharat के लोगों ने उसके कपास की मांग को पूरा किया। जो एक किलो कपास का उसे तीन आना मिलता था उसे अब उसका बारह आना मिलने लगा और इसीलिए अंग्रेजों ने इसमें से जंगी कमाई की। और इसीलिए अंग्रेजों ने यहाँ पर गुजरात और महाराष्ट्र के किसानों पर कपास की खेती करने का दबाव डाला और अच्छे दाम आने के कारण किसान भी कपास की खेती करने लगे। पर इसे बोने का खर्च ज्यादा आता था, इसलिए किसान अब ब्याजखोरों से कर्ज से पैसे लेने लगे। पर ठीक चार साल बाद साल अठारह सौ पैंसठ में अमेरिका में गृह युद्ध खत्म हो गया और इंग्लैंड को वापस कपास अमेरिका से मिलने लगा और अंग्रेजों ने Bharat से कपास खरीदना कम कर दिया, जिसकी वजह से Bharat के किसान का कपास बिकना बंद हो गया और इसी वजह से किसान अब ज्यादा कर्ज में डूब गए। और ब्याजखोर वो पूरा कर्ज का हिसाब वो अपने पास रख देते और उसमें छल करके वो कर्ज बढ़ा देते थे और उसी वजह से किसान वो कर्ज कभी भर ही नहीं पाते थे और उसकी वजह से किसान को अपनी जमीन की नीलामी करवानी पड़ती थी। और तब ब्रिटिश पहले ब्याजखोरों से कपास लेते थे और उसे ज्यादा पैसा देना पड़ता था, पर अब वो सीधा किसान से खरीदने लगे। वो Bharat से कच्चा माल मुफ्त के रेट में खरीदते और फिर कपड़े बनाकर वापस Bharat के लोगों को महंगे रेट में बेचते थे। और इसी तरह साल सोलह सौ आठ से उन्नीस सौ सैंतालीस तक Britishers ने हम पर शासन किया और Bharat से करीब तीन सौ उनसत्तर लाख करोड़ रुपए लूट के चले गए और हमें कंगाल बना दिया। पर फिर भी आज़ादी के सिर्फ चौहत्तर साल के बाद हमने उसे पीछे छोड़ दिया और हमारा देश फिफ्थ रैंक पर है और आने वाले सिर्फ दस साल में मैं भी हम थर्ड रैंक पर होंगे और ये हमारे लिए एक प्राउड फील करने की बात है। सो, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और पार्ट वन नहीं देखा तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, आप क्लिक करके सीधा देख सकते हैं। धन्यवाद।